हे गाइस, कैसे हो आप लोग? Welcome to the channel. इस वीडियो में मैं आपके लिए Perfect World की एक और न्यू वीडियो को डिटेल में Explain करने वाला हूं। Perfect World की पिछले एपिसोड में हमने देखा था सी हाउ सिन स्टेट में पहुंचा था, जिसके बाद उसको स्टोन ट्राइब के एक सीक्रेट ट्रूथ के बारे में पता चला। सी हाउ वहां पर एक होली स्टोन को टच करता है, जिसके बाद एक ड्रैगन उससे आकर फाइट करता है। सी हाउ उस ड्रैगन को मार देता है, जिसके बाद वो इस सिन स्टेट के कैपिटल पे पहुंच जाता है। पर वहाँ भीड़ में घुसने के बाद उसे एक लड़की दिखाई देती है। यहाँ पर ये लोग दी चोंग और सीहाओ के बारे में ही बात कर रहे थे, तभी उस जगह पर एक पोर्टल खुलता है। अब आगे एपिसोड स्टार्ट होती है। हम लोगों को सीहाओ को दिखाया जाता है जो कि उन्हीं ग्रुप ऑफ पीपल के साथ एक अलग जगह पर टेलीपोर्ट होकर आ गया है। ये सिन स्टेट के आउटसाइड एरिया में लोकेटेड एक एंशिएंट माउंटेन क्लिफ है। यहाँ पर हमें एक आदमी को दिखाया जाता है जो कि उस क्लिफ के एज पर खड़ा हुआ है। सीहाओ का स्टोन ट्रेजर सीहाओ को बता रहा है, ये जो आदमी तुम देख रहे हो इसका नाम लॉन्ग गोंग यान है। ये अपर रेल्म के वन ऑफ the invincible में से एक है और लोग इसके बारे में ये भी कहते हैं कि आज तक ये अपने राइवल से कोई भी फाइट नहीं हारा है। स्टोन ट्रेजर बता रहा है ये आदमी अभी तक चार बार मर के जिंदा हो गया है। इसमें से ये चारों डेथ इसका उसी जीनियस वॉर कंपटीशन में हुआ था, पर अनफॉर्चुनेटली चारों बार में ही ये उस 3000 जीनियस कंपटीशन को जीत नहीं पाया। यहाँ पर सभी लोग इसी को देख रहे हैं। थोड़ी देर के बाद हम देखते हैं गोंगयान अपना सिर पकड़कर जोर जोर से रोने लगता है। गोंगयान यहाँ पर रोते हुए जब चिल्लाता है, इसकी बॉडी से निकलने वाली एनर्जी पूरे आसमान में गूंज जाती है। ये लेडी जिसका नाम लिंग यान है, लोंगोंग यान को ऐसे देखकर उसकी चिंता करने लगती है। आगे बढ़ते हुए लोंगोंग यान से कहती है, एंसेस्टर आप प्लीज ऐसे मत करिए। हमारी क्वीन जो कि आपसे बहुत प्यार करती थी, अपनी डेथ से पहले उन्होंने आपकी हैप्पीनेस की कामना करी थी। ऐसे उदास मत होइए। ऊपर से जब वो आपको ऐसे देखेंगी तो उन्हें बहुत ज्यादा दुख होगा। अब इसके बाद फिर से हम लोगों को सी हाओ और उसके ट्रेजर को दिखाया जाता है, जहां ट्रेजर सी हाओ को दोबारा बताता है गोंगयान उसकी लवर चैंग गोंग से बहुत ज्यादा प्यार करता था, पर उसकी बहुत जल्द डेथ हो गई। ये वही जगह है जहां पर गोंगयान अपने लवर को दफनाया था। गोंगयान अपने लवर से बहुत प्यार करता था, इसलिए जब वो मरी उसके बाद ये इस जगह पर ऐसे ही बहुत सालों तक बैठा रहा। उसकी लवर चैंग गोंग का डेथ इसीलिए हो गया क्योंकि वो हाफ ब्लडेड थी। गोंगयान अपने लवर की याद में उसकी कब्र पर ऐसे ही बैठा रहा और कहा जाता है कि ऐसे ही बैठते बैठते वो बर्फ में पूरी तरह से जम गया था। असल में गोंगयान इस जगह पर एक प्रेयर कर रहा था, प्रेयर ताकि वो एंशिएंट रुइन में एंटर कर सके। एंशिएंट रुइन में एक ऐसा तरीका था जिससे वो अपने लवर को रिवाइव कर सकता था। एंशिएंट रुइन में एक फिनिक्स ब्लड पूल है, उस पूल के ब्लड से वो अपने लवर को दोबारा इस दुनिया में बुला सकता है। पर अनफॉर्चुनेटली इस बार भी उसकी ये प्रेयर नकार दी गई, वो उस एंशिएंट रुइन में एंटर नहीं कर पाया। इस बात से गोंगयान बहुत ही ज्यादा निराश हो गया था और इस दौरान वो अपने आप को बहुत ज्यादा इंजर्ड कर दिया था। पर गॉड्स ने उसे समझाया, जिसके बाद वो एक बार और कोशिश करने के लिए तैयार हो गया। सीहाओ ऐसी हार्ट टचिंग कहानी सुनकर बहुत ही ज्यादा इम्प्रेस होता है। उसे यान की पर्सनालिटी बहुत ज्यादा पसंद आती है। जिसके बाद हम देखते हैं गोंग यान खड़ा होता है और फिर उसी लड़की लिंग यान से कहता है, तुम चैंगोंग के क्लैन की यंगर मेंबर हो ना? लिंग यान उसको हाँ में जवाब देती है। जिसके बाद गोंग यान कहता है, मैं आशा करता हूँ मैं तुम लोगों को ज्यादा प्रॉब्लम नहीं पहुँचा रहा हूँ। मैं भी उससे बहुत ज्यादा प्यार करता हूँ और मैं उसकी लास्ट विश पूरा करना चाहता हूँ, पर मैं अपने इमोशन को कंट्रोल नहीं कर पा रहा हूँ। उसकी याद में हर बार मेरा दिल उदास हो जाता है और मैं अपने आंसुओं को रोक नहीं पाता हूँ। जब भी मैं इस चांद को देखता हूँ, इस दुनिया को देखता हूँ, मुझे उसकी याद आती है और मैं उसे नहीं बचा पाया, ये बात सोचकर मुझे रिग्रेट होता है। तभी दोस्तों हम देखते हैं सामने एक और पर्सन आ जाता है। इसका नाम सिन जियानवुंग है। ये भी अपर रेल्म का एक इनविंसिबल है। आते ही वो गोंगयान से कहता है, तो तुम गोंगयान हो। गोंगयान जो कि यहाँ उसके प्रेजेंस से गुस्साने लगता है, रूडली पूछता है, तुम कौन हो? पर ये सुन जियानवुंग अपनी तलवार बाहर निकाल लेता है और कहता है, तुम्हारे इन सवालों का जवाब इस फाइट के बाद तुम्हें पता चलेगा। जियानवुंग अपनी तलवार उठाता है, आसमान में एक बहुत ही खतरनाक बादलों का बवंडर बन जाता है। ये देखते हुए गोंग यान भी अपने पावर्स को एक्टिवेट करता है, लेकिन वैसे ही जियानवुंग गोंग यान के ऊपर एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग अटैक करता है। गोंग यान भी एक पावरफुल डिफेंस से उसके उस अटैक को ब्लॉक करता है। अब दोनों की ही पावर जैसे एक दूसरे से टकराते हैं, इस जगह पर तबाही मचने लगती है। गोंग यान कहता है, तुम जो भी हो पर तुम्हें ये पता होना चाहिए कि यहाँ मेरी लवर सो रही है और मैं किसी भी पर्सन को उसे डिस्टर्ब करने नहीं दूंगा। गोंग यान अपने एनर्जी को एम्पलीफाई करता है, जिससे जियान वुंग का अटैक डिस्ट्रॉय हो जाता है और वो उस एनर्जी से पीछे हो जाता है। उसके तुरंत बाद ही गोंग यान जियान यून के पास जाता है, कहता है, अगर तुम्हें मुझसे फाइट ही करना है तो मैं तुम्हारी इच्छा पूरी करूंगा। आसमान में उड़ते हुए वो एक पोर्टल खोलता है, जिसके बाद जियान यून भी उस पोर्टल में एंटर हो जाता है। वो लोग एक दूसरे से एक खतरनाक फाइट करने के लिए चले जाते हैं। नीचे वापस से हम लोगों को इस ग्रुप को दिखाया जाता है। ये लोग शॉक्ड है कि आखिर इस जगह पर हुआ क्या। लोग आपस में बात कर रहे हैं कि आखिर वो पागल कौन था जो कि हमारे इस सिन सिटी के फ्रीक इनविंसिबल गोंग यान से पंगा लेने की हिम्मत करा। तो फिर एक दूसरा आदमी कहता है, उसका पहनावा देखा, गोल्डन आर्मर और एक स्वॉर्ड, मुझे तो लगता है वो स्वॉर्ड वैली का एक सुप्रीम हीरो था, तभी तो उसकी स्ट्रेंथ इतनी ज्यादा थी कि वो गोंग यान के अटैक को भी झेल पाया। फिर हमें पता चलता है वो स्वॉर्ड वैली उन सेक्ट में से एक है जो कि इस सिन स्टेट के ऊपर हमला करे थे। गोंग यान इस सिन स्टेट का है और इसीलिए जियान यून गोंग यान को अपना एज एन ओपोनेंट देखता है। शायद इसीलिए वो यहाँ पर गोंग यान को मारने आया था। तभी अचानक से इस जगह का एटमॉस्फेयर बदलता है। सभी लोग सामने देखते हैं, सामने एक और पर्सन अपीयर होता है। ये एक लेडी थी जो कि जियान यून की तरह ही गोल्डन आर्मर पहनी हुई थी। मीन्स ये भी स्वॉर्ड वैली की ही एक पर्सन है। हमें पता चलता है ये जो लड़की है ये जियान यून से भी ज्यादा ताकतवर है, क्योंकि ये अपर रेल्म के one of the greatest teacher Jiang की डिसाइपल है और अब तो ये जियान सेक्ट की होने वाली उत्तराधिकारी भी है। यहाँ पर आते ही वो उन लोगों से कहने लगती है, सिन स्टेट का ये पर्सन गोंगयान अभी भी एक बच्चे की तरह रोता है, तुम लोग कैसे इसको एक इनविंसिबल का दर्जा दे दिए हो? इसे इनविंसिबल होने का अब कोई भी हक नहीं है, इसीलिए आज हम लोग उसे मारकर हमेशा के लिए उसके नाम से वो टैग हटा देंगे। यहाँ पर इस लेडी की बातों को सुनकर लोग उसके ऊपर चिल्लाने लगते हैं, कहते हैं तुम हमारे गोंगयान को ऐसा नहीं कह सकती हो, तुम लोगों ने हमेशा ही हमारे सिन स्टेट के ऊपर आतंक मचाया, हमारे लोगों को मारा और अब हमारे गोंगयान को मारना चाह रहे हो, हम लोग तुम्हें इसके लिए कभी भी माफ नहीं करेंगे। इन लोगों की बातों को सुनकर वो लेडी गुस्सा आती है, कहती है तुम लोग एक चींटी के जितने ताकत रखने वाले मेरे सामने मुझे ऐसा भला बुरा कहने की हिम्मत कर रहे हो, अगर तुम्हें इतना ही प्रॉब्लम हो रहा है तो आओ मेरा सामना करो, मैं भी तो देखो इस सिन स्टेट की चींटियों में कितना दम है। वैसे ही दोस्तों वो लेडी अपने एनर्जी को यूज करती है, आसमान में छोड़ती है और यहाँ पर इन सभी लोगों के सिर के ऊपर एक सिंबल बन जाता है। उस सिंबल से इन लोगों को बहुत ज्यादा तकलीफ होने लगती है। पर जब ये इसका कर्ज सीहाओ के पास जाता है, सीहाओ का सिंबल कुछ अलग ही तरह का बहुत ही विशाल बनता है। हमें उसी तरह का चीज दिखाई देता है जब सीहाओ उस स्टोन को टच करा था। अब ये चीज देखकर वो लेडी समझ जाती है कि ये बंदा कोई मामूली बंदा नहीं है और सीहाओ के ऊपर बने सिंबल को देखकर वो एकदम से समझ जाती है कि ये वही बंदा है जो कि उस होली स्टोन को टच करा था। सीहाओ से ये कहती है तुमने जो यहाँ पर किया है वो एक बहुत ही बड़ा क्राइम है और तुम्हें तुम्हारे इस क्राइम की एक दर्दनाक सजा मिलेगी। सीहाओ लेकिन इसकी बातों को सुनकर गुस्सा आ चुका है, उसकी ओर बढ़ते हुए कहता है इस सिन स्टेट में क्या क्राइम है और क्या नहीं ये डिसाइड करने वाली तुम कोई नहीं हो। सीहाओ यहाँ पर अपनी फियर्स पावर एक्टिवेट कर देता है, किलिंग इंटेंट रिलीज करता है, जिसको देखकर ये लेडी घबरा जाती है। ये अपनी तलवार तानते हुए सीहाओ के ऊपर चिल्लाते हुए कहती है आखिर तुम क्या करना चाहते हो, तुम कौन हो? सीहाओ तब उस लेडी की ओर बढ़ने लगता है, आसमान में चलने लगता है, कहता है क्या ये बात सच है कि तुम इस सिंफुल स्टेट की डिसेंडेंट हो और तुम्हारे खून में भी वही खून बहता है जो इस सिंफुल स्टेट के लोगों के अंदर बहता है? अगर नहीं तो तुम इन लोगों को हार्म पहुंचाने वाली कौन हो? तुमने अपना स्वॉर्ड मेरे ऊपर कैसे पॉइंट करा? तुम मुझे बताओ, तुम्हारे एंसेस्टर्स ने इस सिटी के ऊपर इतने सारे क्राइम्स किए, यहाँ पर केओस फैलाया, इन लोगों की जिंदगी बर्बाद कर दी, ये करने का हक तुम लोगों को किसने दिया? सीहाओ अब उस लेडी तक पहुंच गया है। सीहाओ के किलिंग इंटेंट को देखकर ये लेडी घबराने लगती है, घबराते हुए कहती है ये मैटर को हुए पूरे तीन हजार साल बीत गए हैं। सीहाओ यहाँ पर अपनी एनर्जी एक्टिवेट करते हुए कहता है तुम मुझे गलत चीज बता रही हो, मैंने तुमसे कुछ और पूछा, आखिर तुम लोगों ने ये क्राइम क्यों करा, क्या रीजन था, इन लोगों को इतना ज्यादा दुख क्यों पहुंचाया, तुम्हारा वो एंसेस्टर कौन था जिसने इन लोगों के ऊपर ऐसा आतंक मचाया है? वो लेडी सीहाओ की बातों को सुनकर एकदम शांत है। सीहाओ कहता है तुम्हें बोलना होगा, तुम्हें अभी इसी वक्त बोलना होगा, वरना तुम्हारे इस दुनिया में होने का इसके बाद से कोई भी एविडेंस नहीं बचेगा। तो फिर वो लेडी कहती है, हमारे किंग लोअर वर्ल्ड के सिन ब्लड किंग हैं, मैं बस उनके ऑर्डर्स को फॉलो कर रही हूँ, उन्होंने मुझे इस जगह पर भेजा था। सिहाओ इसकी बातों को सुनकर सोचने लगता है, जिसके बाद सिहाओ के इस रिएक्शन को देखकर वो लेडी हंसने लगती है, मुस्कुराते हुए एरोगेंटली सिहाओ से कहती है, तो अब तुम्हें समझ में आया कि हमारे किंग कौन है? हमारे king lower world upper world के सिंफुल ब्लड किंग, क्या अब तुम उनके बारे में जानकर घबरा रहे हो? जिसके बाद वो कहती है, तुम्हारे एंसेस्टर इस जगह पर एविल लाए, तुम्हारे ancestor means to say sinful state के लोग, यहाँ के लोगों ने अपने एविल इंटेंशन से पूरे वर्ल्ड को पोल्यूट कर दिया, इसीलिए उनका ये हश्र हुआ, और अभी तुम भी वही कर रहे हो। तुम इस वक्त हमारे स्वॉर्ड वैली के अगेंस्ट जा रहे हो और तुम्हारे इस एविल क्राइम के लिए तुम्हें एक बहुत ही खतरनाक सजा मिलेगी, तुम्हें इस वर्ल्ड के लॉ का सामना करना पड़ेगा। यहाँ पर वो सी हाओ से एरोगेंटली ये सारी बातें कह रही है, लेकिन सी हाओ इसकी बातों को सुनकर गुस्सा आता है, कहता है अब तुम्हारा समय खत्म हो गया है और मैं और तुम्हें इन लोगों को बुली करने नहीं दूंगा। और दोस्तों बस इसी बात के साथ परफेक्ट वर्ल्ड का ये एपिसोड इस जगह पर खत्म हो जाता है। I hope दोस्तों आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। इस वीडियो के ऊपर मैं लाइक एम का टारगेट रखता हूँ 5000 लाइक्स। अगर आप इसको एक घंटे के अंदर पूरा कर देते हो तो मैं आपके लिए इसका नेक्स्ट एपिसोड लेकर आऊंगा, इसीलिए वीडियो पे एक लाइक जरूर करना और कमेंट में Next part लिखना। मिलता हूँ मैं आपसे बहुत जल्द इसके नेक्स्ट एपिसोड को लेकर, तब तक के लिए take care, bye bye and thanks for watching.